स्पेन से Catalonia अलग होने की मांग कर रहा है। इस दौरान इन दिनों वहां हिंसा भी भड़की हुई है और वर्तमान हिंसा का मुख्य कारण Catalonia समर्थक अलगाववादी नेताओं को 9 से 13 वर्ष की सज़ा सुनाने के खिलाफ है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Catalonia के बारे में, इसका इतिहास क्या है, यहाँ पर विवाद क्यों हो रहा है, सभी कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम देखते हैं Catalonia है क्या। तो Catalonia उत्तर पूर्व स्पेन में एक अर्ध स्वायत्त क्षेत्र है जिसका इतिहास लगभग 1000 साल पुराना है। आर्थिक रूप से समृद्ध इस क्षेत्र की आबादी लगभग 7.5 मिलियन है। Catalonia की अपनी भाषा, संसद, ध्वज और गान भी है। इसके साथ ही इनकी अपनी पुलिस फोर्स भी है। Catalonia अपनी कुछ सार्वजनिक सेवाओं को नियंत्रित भी करता है। अब हम देखते हैं क्या है Catalonia का इतिहास। यह उत्तर पूर्वी स्पेन में आइबेरियन प्रायद्वीप में है। स्पेनिश गृह युद्ध जो कि 1936 से 1939 तक चला था, उससे पहले Catalonia एक स्वायत्त देश था। ईयर 1939 से 1975 तक फ्रांसिस्को फ्रैंको की सैन्य सरकार के तहत कैटलन संस्कृति को दबा दिया गया। कैटलन की पहचान जैसे कि उनके कैसल या मानव टावरों को प्रतिबंधित कर दिया गया और वहां के क्षेत्रों को उनके बच्चों के लिए स्पेनिश नाम चुनने हेतु मजबूर कर दिया गया। फ्रैंको की मृत्यु के बाद इस क्षेत्र को 1978 में संविधान के तहत फिर से स्वायत्तता दे दी गई और नए लोकतांत्रिक स्पेन के हिस्से के रूप में समृद्ध कर दिया गया। लेकिन ईयर 2006 के एक नए कानून के तहत Catalonia को और अधिक शक्तियां प्रदान कर दी गई और इसकी वित्तीय ताकत को भी बढ़ा दिया गया और इसे राष्ट्र के रूप में वर्णित भी कर दिया गया। लेकिन स्पेन की संवैधानिक अदालत ने ईयर 2010 में इसमें फिर से उलटफेर कर दिया। अब वहाँ पर क्यों हुआ विवाद? कैटलन के राष्ट्रवादियों को लंबे समय तक शिकायत रही कि उनके क्षेत्र स्पेन के गरीब हिस्से में बहुत अधिक धन भेजता है, क्योंकि स्पेन द्वारा ही टैक्स को नियंत्रित किया जाता था। वे यह भी कहते हैं कि ईयर 2010 में स्पेन की अपनी स्वायत्त स्थिति के परिवर्तन ने कैटलन आइडेंटिटी को कम कर दिया है। 1 अक्टूबर 2017 को यहाँ हुए एक जनमत संग्रह में लगभग 90% कैटलन मतदाताओं ने स्वतंत्रता का समर्थन किया, लेकिन इस दौरान मतदान केवल 43% ही रहा था। हालांकि स्पेन के संवैधानिक न्यायालय द्वारा इस जनमत संग्रह को अवैध घोषित कर दिया गया, लेकिन कैटलन संसद ने सत्तारूढ़ अलगाववादियों ने 27 अक्टूबर को स्वतंत्रता की घोषणा कर दी। इससे नाराज़ होकर स्पेनिश सरकार ने कैटलन नेताओं को बर्खास्त भी कर दिया और संसद को भंग कर दिया। लेकिन जून 2018 में नई सरकार के शपथ ग्रहण के बाद कैटलन के राष्ट्रवादियों ने मैड्रिड के प्रत्यक्ष शासन से क्षेत्र का नियंत्रण वापस ले लिया। लेकिन हाल ही में जब स्पेन के न्यायालय ने कैटलन नेताओं को सज़ा सुनाई, तब से वहां पर विरोध बढ़ गया है। अब हम देखते हैं Catalonia के कुछ स्टैट्स।
स्पेन की आबादी का 16% Catalonia में रहता है। स्पेन के निर्यात का 25.6% Catalonia से है। स्पेन की जीडीपी 19% Catalonia से है और स्पेन के विदेशी निवेश का 20.7% भी यहीं से है। Catalonia के प्रयासों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोई समर्थन न मिल पाने के कारण ये लोग अपने मांगों को मनवाने में सक्षम नहीं हैं। हालांकि ऐसा कहा जा रहा है कि नवंबर में स्पेन में होने वाले चुनाव में Catalonia बड़ा मुद्दा बनने वाला है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको Catalonia के सारे इश्यूज समझ में आ गए हों। और लास्ट में मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहता हूं कि एक्सपर्ट गाइडेंस पिछले साल की तरह इस साल भी फ्री टेस्ट सीरीज़ ऑर्गेनाइज कर रहा है, जो कि ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड्स दोनों में अवेलेबल हैं। अगर आपको टेस्ट ऑनलाइन देना है तो आप कहीं से भी बैठकर दे सकते हैं, और अगर आपको टेस्ट ऑफलाइन देना है तो आप हमारे सेंटर Mukherjee Nagar या फिर Dwarka में विजिट कर कर दे सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।